मित्रों जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, साल 2022 में संत रविदास जयंती कब है, जानिए दिन व तारीख क्या है और संत रविदास जयंती के दिन पूजा करने की विधि क्या है और संत रविदास से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातों को जानेंगे। लेकिन video शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और video पसंद आएगी तो video को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू कैलेंडर के अनुसार माघ महीने में पड़ने वाली पूर्णिमा तिथि को संत रविदास जयंती संपूर्ण भारतवर्ष में पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाई जाती है। इस दिन लोग भजन कीर्तन करते हैं और जुलूस निकालते हैं और संत रविदास जी के भक्त उनके जन्म दिवस के दिन पर घर या मंदिर में बनी उनकी प्रतिमा पर गंगा जल चढ़ाते हैं और पूरे निष्ठा से माला फूल चढ़ाकर उनकी पूजा करते हैं। हिंदू ग्रंथों के अनुसार संत कवि रविदास जी का जन्म वाराणसी के पास एक गांव में सन तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में माघ पूर्णिमा के दिन हुआ था और उस दिन रविवार था, इसलिए इनका नाम रविदास रखा गया। इसलिए वाराणसी में संत रविदास जी का जन्म उत्सव बहुत ही भव्य तरीके से मनाया जाता है, जो देखने के लिए बहुत दूर दूर से भक्तगण आते हैं। मित्रों, आपको बता दें कि साल 2022 में संत रविदास जयंती 16 फरवरी दिन बुधवार को मनाई जाएगी और पूर्णिमा तिथि शुरू होगी 15 फरवरी 2022 को रात नौ बजकर चालीस मिनट पर और पूर्णिमा तिथि खत्म होगी 16 फरवरी 2022 को रात दस बजकर तीस मिनट पर।